हेलो फ्रेंड्स, मैं आपकी दोस्त नायराब का स्वागत करती हूँ हमारी चानल हेल्थ इस गल्थ पर प्रोटेस्ट कैंसर को रोकने के लिए सबसे अच्छा आप्शन क्या हो सकता है आप सोच रहे होंगे कि हमें अच्छे आहर का सेवन करना चाहिए, योगासन करने चाहिए, नायरा हमें यही को बताती है लेकिन क्या आप जानते हैं कि प्रोटेस्ट कैंसर को रोकने के लिए एक बहुत ही साधारन से सबजी का प्रियोग आप रोजाना कर सकते हैं जी हाँ मैं बात करने वाली हूँ आज टमाटर के बारे में रोजाना एक टमाटर का प्रियोग करके आप प्रोटेस्ट कैंसर से अपने आप को बड़ी ही आसानी से बचा सकते हैं एक शो से पता लगाया गया है कि यदि आप एक हफते के अंदर आच से दस टमाटरों का सीवन करते हैं तो यह है आपके शरीक के अंदर प्रोटेस्ट कैंसर को 18 परतीशत तक कम हो कर देता है जिसकी वज़े से आप अच्छे तरीके से सुरक्षित भी रह बाते हैं साथ ही साथ टमाटर के अंदर मौजुदा विटिमिन्स आपके शरीक को पोशिद भी कर पाते हैं टमाटर के अंदर कई ऐसे तत्व होते हैं जो ना के वर आपको प्रोटेस्ट कैंसर से बचाते हैं बलकि आपकी स्किन और आपके लंग्स को अच्छा बनाने में भी काफी ज्यादा मददकार होते हैं इसलिए आप चाहे तो रोजाना टमाटर का सेवन करके भी अपने शरी से प्रोटेस्ट कैंसर के खतरे को काफी हद तक कम कर सकते हैं आप चाहे तो रोजाना टमाटर को अपने सैलड ये अंदर सेवन कर सकते हैं या पिर रोजाना टमाटर के देखा आपने किस तरह के से मामूली से दिखने वाला टमाटर भी हमें प्रोटेस्ट कैंसर जैसी बड़ी बिमारी से बचाने के लिए मददगार होता है। इसी डिया अपने खाने के अंदर टमाटर को शामिल करना बिलकुल न भूलिए मेरी इस वीडियो को देखिए और लाइक ज़रूर कीजिए तब तक मैं आपकी दोस्त नायरा आपसे इजाज़त लेती हूँ